मुंह के छाले, गले की जलन, सूजन, आवाज़ का बैठ जाना, कब्ज, दस्त, बदहजमी, पाचन तंत्र की समस्या, पेट के कीड़े, त्वचा रोग, मूत्र दोष एवं शारीरिक कमजोरी में लाभदायक औषधि है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में शहतूत के औषधीय गुणों के बारे में जानकारी शेयर किया गया है। जी हाँ दोस्तों, शहतूत या तूत तो खाया ही होगा। यह खाने में जितना स्वादिष्ट होता है उतना ही यह शरीर के लिए लाभकारी भी है। शायद आप शहतूत के औषधीय गुणों के बारे में ज़्यादा नहीं जानते होंगे कि शहतूत एक औषधीय जड़ी बूटी भी है, जिसके बारे में इस वीडियो में पूरा का पूरा बताया गया है। शहतूत जिसका वानस्पतिक नाम मोरस एल्बा है और जिसका फैमिली नेम मोरेसी है, जिसे हिंदी में शहतूत, तूत, तुतरी, संस्कृत में तूत, ब्रह्मदारु, तूल, उर्दू में स्याहे तूत और अंग्रेजी में मलबेरी एवं व्हाइट मलबेरी आदि नामों से जाना जाता है। दोस्तों, आप सभी के यहाँ इसे और किन किन नामों से जाना जाता है, कमेंट कर हमें बताएं। जानते हैं शहतूत के रासायनिक गुणों के बारे में। शहतूत में प्रोटीन, शर्करा, vitamin C, iron, calcium, potassium, magnesium, carbohydrate और फाइबर आदि तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। जानते हैं शहतूत के औषधीय गुणों के बारे में। शहतूत की प्रकृति शीतवीर्य होती है। यह पचने में भारी, मधुर, कषाय, अम्ल रस वाला, वृष्यसर, बलकारक, दीपनग्राही और दाह, रक्त पित्तनाशक और वात पित्त शामक होता है। और शहतूत का पका फल शीत वीर्य, मधुर, गरिष्ठ, अग्निवर्धक, बलकारक और मलरोधक और वात पित्त नाशक होता है। और शहतूत का कच्चा फल उष्णवीर्य, अम्ल रस वाला, रक्त पित्तकारक और गरिष्ठ होता है। एवं शहतूत की छाल कृमिनाशक, विरेचक, मूत्रल, सूजन को हरने वाली एवं बलकारी होता है। और शहतूत के पत्ते स्वरभंग नाशक होते हैं। जानते हैं शहतूत के कुछ घरेलू प्रयोगों के बारे में।
दस्त या पेचिश। दस्त या पेचिश में शहतूत का फल या पाँच से दस एम एल शहतूत के फलों का रस पीने से दस्त ठीक हो जाता है। पेट के कीड़े। शहतूत के छाल का काढ़ा बनाकर 10-10 एम एल पीने से पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। प्यास और जलन। शहतूत के फलों का शरबत बनाकर पीने से सीने की जलन, प्यास, बदहजमी आदि विकारों में लाभ होता है। दिल की धड़कन। शहतूत के फलों का शरबत बनाकर पीने से दिल की धड़कन सामान्य बनी रहती है और हृदय की दुर्बलता मिट जाती है। इसके अलावा शहतूत के पत्तों का काढ़ा बनाकर गरारा करने से स्वरभंग आदि गले के रोग एवं मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी यह वीडियो कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं। आई होप कि यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।